एक बात आप लोग हमेशा याद रखा करिए, जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस साल में आपके कौन कहाँ का मुख्यमंत्री है, किस राज्य का, उसकी राजधानी क्या है, वहाँ का राज्यपाल कौन है, और उस स्टेट के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी और भी याद रख, रखना है आपको, ठीक है। क्योंकि आप देखेंगे कई बार आपके क्वेश्चंस इस तरह के नॉर्मल क्वेश्चंस बन जाते हैं, बहुत ही सरल रहते हैं, लेकिन आप देखते नहीं तो उसका छूट भी जाता है, ठीक है। एक एक करके हम सभी राज्यों को देख लेते हैं। और याद रखिए ये 2021 जुलाई तक अपडेट हैं, अगर आगे कोई बदलता है तो उसे आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। और इसीलिए कहता हूँ कि कम से कम एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करो कि देश दुनिया में या फिर आपके स्टेट में क्या चल रहा है मालूम तो रहे कम से कम। और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखेंगे कि सभी परीक्षाओं में पूछते हैं, फिर चाहे आपकी कोई भी परीक्षा क्यों ना हो। तो ये आपके राज्य दिए गए, ये आपकी राजधानियाँ हो गई, और ये मुख्यमंत्री हो गए, ये राज्यपाल हो गए, ठीक है। आप लोगों को अभी बताना है, वैसे तो आपको इसमें जानकारी मिल ही जाएगी, लेकिन बताइएगा कि कितने राज्य हैं, कितने राज्य हैं और कितने संघ शासित प्रदेश हैं वर्तमान में, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, इसे आप लोग एक बार map में देख लीजिए। देखिए ये है आपका अरुणाचल प्रदेश, चाइना से सीमा लगती है, भूटान से भी, और यहाँ देखेंगे आप लोग आपको म्यांमार भी देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी की बात करें अगर हम लोग तो आपको ईटानगर देखने को मिलेगा, ईटानगर। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और यहाँ के राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा। अगर कोई गलती हुई हो इसमें तो आप लोग उसे भी बता देना। फिर आता है असम। असम की राजधानी की बात करें हम लोग तो ये आपको देखने को मिलेगी दिसपुर। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो बांग्लादेश से भी इसकी सीमा लगती है, देखिए लग रही है आप, और या इसकी सीमा आप लोग भूटान से भी लगती है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसके आप लोग देखेंगे तो इसके मुख्यमंत्री अभी बने हुए हैं मई में, हेमंत बिस्वा शर्मा, ठीक है। और जगदीश मुखी यहाँ के कौन है, राज्यपाल। आंध्र प्रदेश, इसकी, इसके भी देख लीजिए, ये आपको देखने को मिलेगा आंध्र प्रदेश। कहाँ है आंध्र प्रदेश? ये है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। अमरावती इसकी राजधानी हो गई। और बाकी आप देखेंगे तो यहाँ के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी साहब हैं और राज्यपाल कौन है, विश्वभूषण हरिश्चंद्र, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिए। फिर आता है आपका उत्तर प्रदेश। क्या आता है? उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिलेगा, ये है उत्तर प्रदेश। और याद रखिए इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा केवल नेपाल से लगती है, और सबसे ज्यादा किसी अगर किन्हीं राज्यों से सीमा लगती है किसी राज्य की तो वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। नौ राज्यों से देखेंगे, आठ आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं, आठ आपके राज्य हैं, एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली, ठीक है।
और इसकी राजधानी आप सभी जानते हैं लखनऊ, और योगी आदित्यनाथ इन्हें भी आप लोग जानते होंगे, मुख्यमंत्री हैं। आनंदीबेन पटेल यहाँ की क्या है, राज्यपाल हैं। फिर आते हैं आपका उत्तराखंड। तो उत्तर प्रदेश से अलग करके आपका उत्तराखंड बना था, ये है आपका उत्तराखंड। तो इसकी सीमा नेपाल से भी लगती है और चाइना से भी लगती है, ठीक है। और देहरादून इसकी राजधानी है। पुष्कर सिंह धामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। आपने देखा है कि बहुत मुख्यमंत्री बदले हैं बीजेपी ने। बेबी रानी मौर्य यहाँ के क्या है, राज्यपाल हैं। उड़ीसा, उड़ीसा कहाँ है? उड़ीसा देखेंगे आप लोग, ये है, ठीक है। भुवनेश्वर इसकी राजधानी हो गई। और नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, काफ़ी अच्छे मुख्यमंत्री भी माने जाते हैं। गणेशी लाल यहाँ के राज्यपाल हैं। कर्नाटक, कर्नाटक कहाँ देखने को मिलेगा? नीचे जाइए आप लोग, कर्नाटक। इसकी राजधानी बेंगलोर, बेंगलोर। बी एस येदियुरप्पा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और थावरचंद गहलोत यहाँ के राज्यपाल हैं। केरल, केरल आप लोग देखेंगे, यहीं आपको केरल देखने को मिल जाएगा, ये आपका केरल है। इसकी राजधानी की बात करें तो आपको तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी देखने को मिल जाएगी। पिनराई विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के राज्यपाल हैं। गुजरात, गुजरात तो आप लोगों को मालूम होगा, ये है गुजरात। गांधीनगर इसकी राजधानी है। आप देखेंगे गुजरात से आपके मुख्य, आपके प्रधानमंत्री भी हैं, आपके गृह मंत्री भी हैं सर्वोच्च पद पर। यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो विजय, विजय, विजय भाई रूपानी यहाँ के मुख्यमंत्री, आचार्य देवव्रत सिंह यहाँ के राज्यपाल। गोवा, तो ये आपको देखने को मिलेगा छोटा सा राज्य गोवा। तो इसमें आप देखेंगे पणजी इसकी राजधानी हो गई। प्रमोद सावंत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। टी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल हैं। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ कहाँ है? एमपी से अलग करके छत्तीसगढ़ बना था। रायपुर इसकी राजधानी है। और यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें भूके, भूवे, भूपेश बघेल हैं कांग्रेस के। अनुसुईया उइके यहाँ की उइके क्या है? राज्यपाल। फिर आप देखेंगे झारखंड, तो ये आपको देखने को मिलेगा झारखंड। इन सब राज्यों को क्रम से याद रख लीजिएगा और इन्हें देख लीजिएगा किस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है, इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश से लगती है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, ठीक है। और यहाँ आप देखेंगे रांची इसकी राजधानी हो गई, हेमंत सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए और रमेश बेस यहाँ के राज्यपाल हैं। तमिलनाडु, तमिलनाडु आपको देखने को मिलेगा, नीचे जाइए आप लोग, तमिलनाडु, इसकी राजधानी है चेन्नई, ठीक है। और एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं। तेलंगाना, आप सभी जानते हैं कि तेलंगाना हैदराबाद से अलग करके राज्य बना था, तो तेलंगाना देखने को मिलेगा, ये है आपका। इसकी राजधानी हैदराबाद देखने को मिलेगी। चंद्रशेखर राव यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तमिल साई सुंदर राजन यहाँ के राज्यपाल हैं। नागालैंड, नागालैंड आपको देखने को मिलेगा, ये है आपका नागालैंड, ठीक है। इसकी सीमा देखेंगे आप लोग कि आपकी म्यांमार से लगती है। और इसकी राजधानी की बात करें कोहिमा हो गई। नेफ्यू रियो यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए। आर एन रवि यहाँ के राज्यपाल। पंजाब, आप देखते हैं कि पंजाब में काफ़ी लड़ाई चल रही है कांग्रेस में सिद्धू और कैप्टन साहब के बीच, तो इसकी राजधानी आप देखेंगे ये आपको पंजाब। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे पाकिस्तान से लगती है। तो चंडीगढ़ इसकी राजधानी हो गई। अरविंद अरविंदर सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए, अमरिंदर सिंह हैं, ठीक है, जिन्हें कैप्टन भी कहते हैं। विजेंद्र पाल सिंह बदनौर यहाँ के राज्यपाल हैं। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल आपको देखने को मिलेगा, ये है आपका पश्चिम बंगाल। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो देखिए बांग्लादेश से भी लगती है, नेपाल से भी लगती है और भूटान से भी लगती है, ठीक है, तीन देशों से लगती है। इसकी राजधानी कोलकाता हो गई। ममता बनर्जी यहाँ की मुख्यमंत्री बनी है। और एक बात और आपको बता दूं, सभी राज्यों में अब ये देखेंगे आप लोग कि एकमात्र कोई महिला अगर मुख्यमंत्री है कहीं की तो वो है ममता बनर्जी। और आपने देखा है किस तरह से चुनाव हुआ और किस तरह से इनकी जीत हुई। जगदीश धनखड़ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। इनके बारे में याद रखिए, इनसे क्वेश्चंस मुझे लगता है पूछा जा सकता है, क्योंकि राज्यपाल और मुख्यमंत्री की बात किस बीच किस तरह से टकराव है पश्चिम बंगाल में आप सभी जानते हैं। बिहार, बिहार आप लोग देखेंगे ये आपको बिहार देखने को मिलेगा। और याद रखिए बिहार की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। और इसकी राजधानी पटना हो गई। नीतीश कुमार यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए, फागू चौहान यहाँ के राज्यपाल। मणिपुर, मणिपुर आप देखेंगे ये आपको मणिपुर देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी इम्फाल है और म्यांमार से इसकी सीमा भी लगती है। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। नजमा हेपतुल्ला यहाँ के यहाँ के राज्यपाल हैं, ठीक है। फिर आपका मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश आपको बीचों बीच में देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी भोपाल हो गई। और आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश भी कहते हैं बीच में होने के कारण, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे भोपाल इसकी राजधानी हो गई। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री, मंगू भाई छगन भाई पटेल साहब यहाँ के राज्यपाल। फिर आप देखेंगे महाराष्ट्र, चलिए कहाँ, महाराष्ट्र। तो आप देखेंगे महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा, यह है महाराष्ट्र। इसकी राजधानी मुंबई हो गई। और आप जानते हैं कि उद्धव ठाकरे यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के राज्यपाल हैं। मिजोरम, मिजोरम आप देखेंगे यहाँ आपको मिजोरम देखने को मिलेगी। कर्क रेखा आपकी मिजोरम से जाती है। और याद रखिए मिजोरम की सीमा बांग्लादेश से भी लगती है और म्यांमार से, ठीक है। तो इसकी राजधानी की बात करें आइजोल, और श्री जोर जोरमथंगा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। हरी बाबू कम कंपम पति यहाँ के राज्यपाल हैं। फिर आप देखेंगे मेघालय, मेघालय देखने को मिलेगा यहाँ, ठीक है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो बांग्लादेश से लगती है, ठीक है। शिलोंग इसकी राजधानी हो गई और कॉनराड संगमा यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए, सत्यपाल मलिक यहाँ के राज्यपाल। फिर आता है राजस्थान। तो राजस्थान आप सभी जानते हैं कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है और जयपुर इसकी राजधानी हो गई और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। अशोक गहलोत साहब यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। सिक्किम, सिक्किम आप जानते हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। गंगटोक इसकी राजधानी है और याद रखिए सिक्किम की सीमा आपकी नेपाल से भी लगती है, भूटान से भी लगती है और आपकी चाइना से, तीन देशों से लगती है, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे इसकी गंगटोक इसकी राजधानी हो गई। पी एस पी एस गोले यहाँ के मुख्यमंत्री, गंगा प्रसाद यहाँ के राज्यपाल, गंगा प्रसाद राज्यपाल। फिर है आपका हरियाणा। हरियाणा आप लोग देखते हैं कहाँ देखने को मिलेगा, हरियाणा ये है, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि किसान आंदोलन किस तरह से चल रहा है, विधायकों को अपने गांव में नहीं घुसने दिया जा रहा है यहाँ, तो आप समझ सकते हैं क्या हाल है। तो इसमें आप देखेंगे चंडीगढ़ इसकी राजधानी हो गई, मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के राज्यपाल। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश आपको देखने को मिलेगा यहाँ, देखिए इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे किससे लगती है, चाइना से, ठीक है। और इसकी राजधानी शिमला हो गई और जयराम ठाकुर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर यहाँ के राज्यपाल। फिर आप देखेंगे त्रिपुरा, तो त्रिपुरा आपको देखने को मिलेगा कहाँ, त्रिपुरा कहाँ है, ये है आपका त्रिपुरा। देखिए तीनों तरफ से आपका बांग्लादेश घिरे हुए है इसे। अगरतला इसकी राजधानी हो गई और विप्लव कुमार देव यहाँ के मुख्यमंत्री, सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के क्या है, राज्यपाल, ठीक है। ये आपकी राज्य हो गए। अब अगर केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश में आप देखेंगे दिल्ली में आपका उपराज्यपाल कहते हैं, कहीं इसे प्रशासक भी कहते हैं, ठीक है। तो नई दिल्ली आप लोग देखेंगे यहाँ है, कहाँ है नई दिल्ली, ये है आपकी नई दिल्ली। और याद रखिए नई दिल्ली की सीमा आपकी हरियाणा और उत्तर प्रदेश मात्र दो दो राज्यों से लगती है, ठीक है। और नई दिल्ली इसकी राजधानी हो गई। अरविंद केजरीवाल साहब यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए, अनिल बैजल यहाँ के कौन है, उपराज्यपाल। फिर आपकी पांडिचेरी, पांडिचेरी इसकी राजधानी और एन देखिए ये है पांडिचेरी, कई इसमें आप देखेंगे जिले हैं इस तरह इस तरह यहाँ तक।
तो इसमें आपके एन रेंगसामी यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए, डॉक्टर टी सुंदरराजन यहाँ के राज्यपाल। अंडमान निकोबार कहाँ देखने को मिलेगा? अंडमान निकोबार, ये है अंडमान निकोबार, पोर्ट ब्लेयर इसकी राजधानी है। और एडमिरल डी के जोशी यहाँ के प्रशासक मान लीजिए, ठीक है। अंडमान श्री जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर कहाँ देखने को मिलेगा? ये आपको देखने को मिलेगा। पहले याद रखिए जम्मू कश्मीर एक राज्य हुआ करता था पूरा, लद्दाख को मिलाकर, लेकिन आपने देखा है कि अब जम्मू कश्मीर दो भागों में बंट गया, एक तो आपका लद्दाख है, एक जम्मू कश्मीर है। जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा होगी दिल्ली की तरह, और दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं, लद्दाख में नहीं होगी, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर की बात करें तो देखिए इसकी पाकिस्तान से सीमा लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा, और श्रीनगर इसकी राजधानी हो गई, और मनोज सिन्हा यहाँ के राज्यपाल हैं। फिर आप देखेंगे लद्दाख, यहीं आपको लद्दाख देखने को मिल जाएगा। इसकी सीमा की बात करें तो आप देखेंगे चाइना से भी इसकी सीमा लग रही है, पाकिस्तान से भी छोटी सी सीमा आप देखेंगे पीओके वाले हिस्से की, अफगानिस्तान से भी। इसकी राजधानी लेह है और राधा कृष्ण माथुर यहाँ के राज्यपाल हैं। फिर आप देखेंगे चंडीगढ़, चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। लक्षद्वीप कारावती इसकी राजधानी है। दमन व द्वीप दमन है इसकी राजधानी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं आठ आपके केंद्र शासित प्रदेश हो गए और आपके कितने 28 राज्य हो गए टोटल मिला के 28 8, ठीक है। तो इन्हें आप लोग याद रखिएगा।